दुल्हन के ड्रेस में सजी इस युवती को देखिए, जो सूरत से भाया पटना मधुबनी पहुंची है, अपने प्रेमी की तलाश में। यह दुल्हन साल भर जो इसके साथ जीने मरने की कसमें खाता रहा, उसकी तलाश में मधुबनी पहुंची, क्योंकि उसने इस दुल्हन से शादी के बाद साल भर साथ रहकर दगा दे दिया और सूरत से भागकर मधुबनी अपने गांव पहुंच गया। यह कहानी इसी लड़की की है जो अपने प्रेमी से पति बने की तलाश करते हुए मधुबनी आ गई। पहले इस लड़की को सुनिए कि इसकी कहानी क्या है।
मैं निशा निशा कुमारी और मैं सूरत में रहते थे दोनों और काम करके दोनों शादी उदी किए, प्यार किए और उसके बाद अगले ग्यारह तारीख को वहाँ से भाग गए। जब ससुराल वाले को फ़ोन करते हैं कि कहाँ है तो कोई भी नहीं बता रहा और मेरे को धमकी दिया जा रहा है कि तुमने उसको मरवा दिए हैं और उसको ढूंढ करके दो, नहीं तो तुमको फिर आ करके हम मारेंगे।
गुजरात के सूरत में ही दोनों के बीच प्रेम हुआ और फिर सूरत में ही दोनों ने शादी कर ली। दोनों एक ही साड़ी बनाने की फैक्ट्री में काम करते थे, तो दोनों के बीच पहले प्यार हुआ और जब प्यार परवान चढ़ा तो दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया और सूरत में ही दोनों pati patni बन गए। फिर दोनों साथ रहने लगे। प्रेमिका से पत्नी बनी निशा भी बिहार की रहने वाली है और प्रेमी भी बिहार का ही है। शादी के बाद दोनों एक साथ अपनी जिंदगी का घरौंदा सजाने लगे, पर शादी के बाद से प्रेमी मौके की तलाश में रहने लगा कि कब और कैसे प्रेमिका से पत्नी बनी निशा से छुटकारा पाले। इसकी भनक प्रेमिका को नहीं थी कि जिसके साथ उसने जिंदगी गुजारने का फैसला लिया है वह उससे अलग होने के लिए ताना बाना बुन रहा है। और जब प्रेमिका को यह बात पता चली कि प्रेमी एक दिन फुर्र हो गया। प्रेमिका निशा इंतजार करती रही कि जिसने उससे शादी किया है वह उसके पास लौटेगा, पर प्रेमी तो सोच विचार कर ही सूरत से गायब हुआ था। और जब प्रेमिका फोन पर बात करती तो वह बात करने के बजाय उसे टालने लगा। और एक दिन तो प्रेमी के घर वालों ने प्रेमिका को धमका ही दिया कि वे लोग उस पर केस करेंगे कि उनके बेटे को वह गायब कर दिए। इस बात से प्रेमिका असहज हो गई और उसने प्रेमी के गांव के लोग जो सूरत में रहते थे उनसे जानकारी ली तो पता चला कि प्रेमी अब नहीं लौटेगा, वह बिहार में दूसरी शादी करेगा। इतना सुनते ही प्रेमिका के पांव तले जमीन खिसक गई। वह प्रेमी के तलाश के लिए सूरत से बिहार के मधुबनी आने का फैसला कर लिया और सज संवर कर दुल्हन की वेश में प्रेमी के गांव धमक गई। दरअसल इस दुल्हन को इसकी ससुराल तक पहुंचाने का जिम्मा महिला विकास मंच ने लिया, जो मधुबनी के ही इलाके में इस तरह के मामले को सुलझाने में महारत रखता है।
संगठन की महिला प्रबंधक अपने साथियों के साथ इस दुल्हन को उसके ससुराल तक लाई और मधुबनी जिले के जयनगर प्रखंड अंतर्गत खैरामठ गांव के उसके ससुराल में रख दिया। आपको बता दें कि मधुबनी के जयनगर के खैरामठ निवासी स्वर्गीय किशुन यादव का बेटा श्रवण यादव, जो सूरत में रहकर नौकरी करता था, वहीं उसकी मुलाकात निशा कुमारी से हुई थी, जो भागलपुर के रहने वाली थी और श्रवण जिस फैक्ट्री में नौकरी करता था वहीं वह भी काम करती थी। दोनों में प्रेम प्रसंग शुरू हुआ और फिर आपसी सहमति से दोनों ने सूरत में ही शादी कर ली। प्रेमिका के मुताबिक शादी के बाद श्रवण के परिवार वाले श्रवण पर उसे दुल्हन को छोड़ने का दबाव बना ले, जिसके बाद श्रवण निशा को सूरत में ही छोड़कर चुपचाप भाग आया, जिसे ढूंढते हुए लड़की मधुबनी पहुंची और पूरे मामले की जानकारी आवेदन के माध्यम से स्थानीय प्रशासन के साथ ही महिला विकास मंच संगठन को दी, जिसके बाद प्रशासन के सहयोग से महिला विकास मंच की अध्यक्षा दीप शिखा सिंह, सचिव विमल गुप्ता, उपाध्यक्ष राधा अग्रवाल ने लड़की को उसके पति के घर खैरा मठ पहुंचा दिया। लड़की के आने की सूचना पर श्रवण अपनी मां के साथ भाग निकला, पर संगठन ने श्रवण के दादा दादी को हिदायत के साथ निशा को उसके ससुराल में रख दिया। बहरहाल सूरत में पति के साथ रहने वाली निशा को दगाबाज पति और उसकी सास स्वीकारती है या नहीं, यह तो दोनों के सामने आने के बाद ही पता चलेगा। खुलासा के लिए मधुबनी से राजू प्रसाद की ये खास रिपोर्ट।